दोस्तों स्वागत है आपकी आज की वीडियो में। तो गाइस आज का वीडियो हमारा फिर interview Question पे है, जहां आप इसको ले लो कि प्रिपरेशन चल रही है हमारी junior Engineer एग्जाम की, जहां SSC में जो Question पूछे गए हैं या इंटरव्यू में Question पूछे हैं वो सब मैं Question साथ में लेके आया हूं आपके लिए। मैं चुन चुन के Question लाता हूं, काफी इंपॉर्टेंट Question होते हैं जो मतलब मेनली इंटरव्यूज और एग्जाम में देखे जाते हैं। तो आज के भी ऐसे ही Question है। तो स्टार्ट करता हूं। सबसे पहला Question जो काफी इंपॉर्टेंट Question है, जो ये Question है जो आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में भी काम आएगा, जब आप मतलब साइट पे काम करवाओगे तो ये Question वहां भी काम आता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। तो Question है the main reinforcement of RCC slab consist of 10 mm bar. मतलब क्या बोलते हैं कि एक आरसीसी स्लैब है, वहां हम स्टील बार प्रोवाइड कर रहे हैं, ये स्टील आ गया 10 एमएम, 10 डाया का, और इसकी अंदर अंदर स्पेसिंग है 100 एमएम की, 10 सेंटीमीटर में ले लो, ठीक है। ये 10 डाया का है। किस कुछ कारणों से क्या हुआ, ये 10 डाया का स्टील खत्म हो गया और वहां अवेलेबल नहीं है और आपको स्लैब कास्ट करनी है दूसरे दिन, तो आपके पास है 12 एमएम का स्टील, ठीक है। तो 12 एमएम का स्टील है तो उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, तो उसे हमें कितनी स्पेसिंग में प्रोवाइड करना है, क्योंकि स्पेसिंग हमें सिर्फ पता है 10 डाया का स्टील है, 100 की स्पेसिंग दी हुई है, लेकिन 10 का डाया का सरिया खत्म हो गया, 100 की स्पेसिंग अभी दे नहीं सकते क्योंकि 12 का है, 100 की स्पेसिंग देंगे तो ज्यादा सरिया लगेगा तो ज्यादा महंगा पड़ेगा। तो अभी हमारे पास है 12 एमएम का सरिया, तो हमें कितने की स्पेसिंग देनी होती है वो कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो ये Question पूछा गया है। ये IES के जो एग्जाम हुआ है उसमें भी आया है, SSC जेई में भी आया है, एसएसबी में भी आया है, इवन ये L&T और एफकॉन में इंटरव्यू में भी पूछा गया है। तो स्टार्ट करता हूं मैं। सबसे पहले सिंपल सा फार्मूला है जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्या करना है आपको, पहले D1 ले लिया हमने, क्या जो डाया पता है हमें, जो पहला डाया मतलब 10 एमएम जो हमें साइड पे है 10 एमएम, D2 आ गया 12 एमएम, ठीक है। S1 आ गया स्पेसिंग जो पता है, S2 आ गया जो हमें नहीं पता है। तो क्या करना है, फार्मूला है D1 by D2 equal to S1 by S2, ये फार्मूला है। फिर नीचे आते हैं हम, D1 का स्क्वायर मतलब स्क्वायर स्क्वायर अलग कर दिया मैंने, D1 का स्क्वायर, D2 का square, S1 S2 simple. फिर नेक्स्ट क्या करना है, D1 क्या था हमारा, D1 है 10 एमएम, तो 10 एमएम हमने यहाँ पुट कर दिया, ठीक है। D2 क्या हमारा 12 एमएम, तो 12 एमएम यहाँ पुट कर दिया। S1 क्या है हमारा 100 एमएम, यहाँ पुट कर दिया। S2 क्या है हमें निकालना है, मतलब जो दूसरा 12 डाया का के लिए स्पेसिंग निकालनी है तो वो S2 लिए हमने यहाँ, ठीक है। अभी क्या करना है, इसको हम खोल देते हैं, 10 इंटू टेन और 12 इंटू ट्वेल्व ये हो गया। अभी क्या है 100 ऐसे ही, S2 ऐसे ही, नीचे आते हैं एस टू में यहाँ ले गया, ये हंड्रेड हो गया, मल्टीप्लाई किया मैंने हंड्रेड आ गया। एस टू यहाँ ले गया, ये आ गया एस टू। फिर क्या किया, हंड्रेड यहीं, ट्वेल्व यहाँ ले गया, दूसरा ट्वेल्व यहाँ ले गया, ये आ गया। अभी क्या है, एस टू की वैल्यू हम कैसे निकलेंगी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको यहाँ, ये यहाँ नीचे आ जाएगा, ये आ गया यहाँ से यहाँ, ठीक है। इसको करेंगे हम मल्टीप्लाई डिवाइड, तो आ गया हमारा एस टू कितना आ गया, एक सौ चौवालीस एम एम, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं था। अभी क्या हो गया, अगर हम बारह डाया का वहां स्टील प्रोवाइड करेंगे, ये बारह डाया का स्टील, तो उसके बीच में हम स्पेसिंग कितनी रखेंगे, एक सौ चौवालीस एम एम, ठीक है। और दस डाया का था तो कितनी रख रहे थे, सौ एम एम। ये सिंपल फार्मूला था, ये फार्मूला याद रखना है आप लोग निकाल सकते हो। और दूसरी चीज क्या होती है इसमें, एक मैं पॉइंट बता देता हूं आपको, इसमें क्या करना है, अगर आपको फार्मूला नहीं आता हो, जो डिफेक्टिव डेप्थ होती है, मतलब ये स्लैब ले ली हमारी एक सौ बीस एम एम की थी, तो जो मतलब इसकी डेप्थ ली है मैंने, ठीक है, जो इसकी इफेक्टिव डेप्थ होगी, मतलब ले लो अस्सी एम एम आई इफेक्टिव डेप्थ, थ्री इंटू एटी जितना आएगा, मतलब दो सौ चालीस, कितना आएगा, दो सौ चालीस लगभग। तो दो सौ चालीस भी आप प्रोवाइड कर सकते हो और तीन सौ एम एम से ज्यादा हमें नहीं प्रोवाइड करनी है। मतलब तीन कंडीशन का निकालनी है, ठीक है। इस कंडीशन में, ये कंडीशन में निकालनी है, फिर ये कंडीशन भी करनी है, ये कंडीशन भी करनी है, इन सब में जो कम आएगा वो आपको फॉलो करना है। मतलब इसी फार्मूले से आपको निकाल के जाना है, तो आप वो प्रोवाइड कर सकते हो। ये हमारा पहला Question जो था। नेक्स्ट Question क्या है हमारा, नेक्स्ट Question है the shape of suspended cable for uniformly distribution load over it. L N T में पूछा गया Question है ये। ये पूछते हैं कि जो सस्पेंशन ब्रिज रहता है हमारा, आपने देखा होगा ब्रिज ऐसे, जो हमारा सस्पेंशन ब्रिज जो केबल पे होता है, केबल से लटका होता है, तो उसमें केबल का क्या शेप दिया जाता है कि वो प्रॉपरली लोड डिस्ट्रीब्यूट करे, तो वो पैराबोलिक होता है। हमेशा याद रखना, ऐसे नहीं दिखेगा आपको, वो थोड़ा ऐसे दिखेगा। तो वो हम शेप प्रोवाइड करते हैं कि उसका लोड डिस्ट्रीब्यूशनली प्रॉपर हो। नेक्स्ट Question क्या है, नेक्स्ट Question है how much reduction in the quantity of mixing water in concrete by the use of plasticizer. देखो क्या होता है, आपने अभी कभी देखा होगा साइट पे आप कभी हैंड मिक्स माल बनाओ, जहाँ टीएम से आपका माल आ रहा है, आरएमसी आ रहा है, उसमें कभी कभार पानी ज्यादा हो जाता है, तो उसको सही करने के लिए क्या करते हैं हम, सुपर प्लास्टिसाइजर यूज करते हैं, ठीक है। तो उससे कितना परसेंट पानी वो कम होता है, एसएसबी जेई में पूछा गया Question, उसमें कितना परसेंट पानी कम हो जाएगा, पच्चीस से पैंतीस परसेंट कम हो जाएगा अगर आप प्लास्टिसाइजर उसमें यूज करोगे, ठीक है। ये ध्यान देना, इंपॉर्टेंट Question था, इस साइड पे भी काम आएगा। मैं ऐसे ही Question लेके आता हूं जो आपको साइड पे भी काम आएंगे, इंटरव्यू में भी काम आएंगे और आपके एग्जाम में भी काम आएंगे। ऐसे Question में ढूंढ के सीरीज स्टार्ट है मेरी। नेक्स्ट Question है Which type of aggregate is best for high workable and for good concrete, मतलब कौन सा जो एग्रीगेट होता है वो अच्छा है, आपका जो कंक्रीट काम करने लायक भी हो, वर्केबिलिटी मतलब उसका काम करने के लायक भी हो, उसकी सेग्रीगेशन वगैरह भी नहीं हो, और वो अच्छा कंक्रीट भी हो, ड्यूरेबल भी हो, तो वो होता है राउंडेड एग्रीगेट। मतलब जो राउंड राउंड आपने शेप देखी होगी एग्रीगेट की, वो बेस्ट एग्रीगेट होता है। अगर आप फ्लेकी या इलोंगेटेड करोगे, मतलब ऐसे आपने देखे होंगे लंबे या पतले से ऐसे कटे हुए, ऐसे अगर यूज करोगे तो उससे क्या होगा, एक तो वर्केबल नहीं होगा वो, और उसकी लाइफ भी कम होती है कंक्रीट की, जिसमें इलोंगेट और फ्लेकीनेस यूज किए जाते हैं। ये इंटरव्यू में Question पूछा जाता है, ध्यान रखना। नेक्स्ट Question जो है वो है how you can prevent shrinkage deflection in rectangular beam. ठीक है, ये Question काफी इंपॉर्टेंट है। आपने बीम में देखा होगा डिफ्लेक्शन होती है, सबको पता है, थोड़ी बहुत तो डिफ्लेक्शन होती होती है, चलती है, लेकिन ज्यादा नहीं होनी चाहिए। पहले आपको वर्ड समझना है श्रिंकेज डिफ्लेक्शन क्या होती है। देखो जब भी श्रिंकेज होगा, मतलब देखो श्रिंकेज कई कारणों से हो जाता है। एक तो जहां तो पानी एकदम से इवेपोरेट हो गया, जब आपने कंक्रीटिंग की तो पानी इवेपोरेट हो गया, जहां कवर कम है तो क्रैक्स पड़ जाते हैं कंक्रीट में, ठीक है, वो हो गया श्रिंकेज। उससे क्या होता है, जैसे कंक्रीट क्रैक पड़ेंगे तो जो एक स्ट्रेस पड़ता है, कंप्रेसिव स्ट्रेस पड़ता है, जो इसके स्टील बार होगा लॉन्गिट्यूडनल, इन पे कंप्रेसिव स्ट्रेस पड़ता है, तो उसकी वजह से क्या होती है, डिफ्लेक्शन थोड़ी बहुत उसमें बीम में दिखती है। तो उस डिफ्लेक्शन से बचने के लिए हम क्या करते हैं, क्या करना चाहिए, तो उसका आंसर है, अगर आपने क्या किया होगा, दोनों टेंशन और कंप्रेशन स्टील बराबर डाला होगा, मतलब जितना उसको नीडेड है, तो वो आप उस झंझट से निकल सकते हो, वहां श्रिंकेज डिफ्लेक्शन नहीं होगी। ध्यान रखना, Question काफी इंपॉर्टेंट है कि श्रिंकेज डिफ्लेक्शन जो डिफ्लेक्शन होती है हम रेक्टेंगुलर बीम में कैसे रोक सकते हैं, वो हम रोक सकते हैं टेंशन और कंप्रेशन स्टील अगर हम बराबर प्रोवाइड करेंगे। अगर नहीं करेंगे तो वहां श्रिंकेज डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगी उस कॉलम में, बीम में, ध्यान रखना। नेक्स्ट जो Question है वो है but if we increase water ratio in concrete what its effect permeability. अगर देखो वाटर रेशियो इंक्रीज हुई, पर, पर परमेबिलिटी है क्या कंक्रीट में? परमेबिलिटी हो गया मतलब पानी घुसने की, मतलब लगा लो कोई जगह जहां से पानी निकल के अंदर पहुंच जाए, तो कंक्रीट में अगर हम वाटर रेशियो ज्यादा कर देते हैं तो उसका इफेक्ट क्या पड़ता है परमेबिलिटी पे। एक तो मैं पहले चीज आपको बताऊंगा कि परमेबिलिटी वेरी लो होनी चाहिए कंक्रीट की, मतलब उसमें पानी घुसना ही नहीं चाहिए। काफी रीजन होते हैं कि पानी उसमें अगर आपने बाई चांस वाटर रेशियो ज्यादा कर दी है तो उसकी परमेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, और उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, पानी अंदर घुसेगा कंक्रीट में, जो अंदर सरिया होगा वो धीरे धीरे डिट्रॉयड हो जाएगा और खराब हो जाएगा। तो इसीलिए क्या ध्यान रखना है, हमेशा आपको वाटर रेशो कम रखनी है पानी में, कि उसमें पोर्स नहीं बचे। एक तो हम परमेबिलिटी डिक्रीज और कैसे कर सकते हैं, अच्छे से वाइब्रेशन वगैरह करें उसमें, वो जो वाइब्रेटर होता है वो अच्छे से चलाएं तो उससे भी परमेबिलिटी कम हो सकती है। तो अगर वाटर रेशो बढ़ाएंगे तो क्या बढ़ेगा, परमेबिलिटी उसकी बढ़ेगी, ध्यान रखना। नेक्स्ट Question है a first class brick when, ये तो सबको पता होगा, सबको आता भी होगा, लेकिन ये पूछा जाता है, मैं बता देता हूँ इसके बारे में। जो फर्स्ट क्लास ब्रिक होती है उसको हम 24 घंटे के लिए ठंडे पानी में डालते हैं अगर, तो वो कितना ज्यादा पानी उसको नहीं सोखना चाहिए। अगर वो अच्छी ब्रिक है तो उससे ज्यादा पानी वो नहीं सोखेगी। वो कितना होता है, 20%, मतलब 20% से ज्यादा उसको पानी ऑब्जॉर्व नहीं करना होता, ये आपको ध्यान देना है। और जो क्रशिंग स्ट्रेंथ होती है फर्स्ट क्लास ब्रिक की वो कितनी होती है, 10.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और ये Question आपको हर इंटरव्यू में या हर एग्जाम में देखने को पक्का मिलेगा। तो गाइस ये था आज का वीडियो हमारा, काफी अच्छा वीडियो था। I hope आपको समझ आए हो चीजें। अगर नहीं आई होंगी कमेंट करना, मैं उनका रिप्लाई तुरंत करूंगा। Thank you guys.